Welcome to my channel Education City. First of all do like, subscribe and share.
Lecture number 18 का स्टार्ट करते हैं HTML blocks. HTML में कुछ टैग्स ऐसे होते हैं जो कि ब्लॉक टैग होते हैं और कुछ इनलाइन, ठीक है, इन्हें हम एलिमेंट्स कहते हैं। HTML block elements, HTML के Block Elements वो होते हैं जो कि स्टार्ट और एंड होते हैं एक न्यू लाइन के साथ, ठीक है। अब जैसे मैंने अगर एच वन की हेडिंग दी है कोडिंग में, तो एच वन की हेडिंग जो है ना वो पूरी एक हॉरिजॉन्टल लाइन की ना जगह लेगी। उस हेडिंग के आगे ना आप कुछ और टेक्स्ट नहीं लिख सकते, ठीक है। इसी तरह पैराग्राफ और लिस्ट और table के टैग्स, ये सारे Block Elements के टैग्स हैं। ये स्टार्ट और एंड होते हैं एक न्यू लाइन के साथ। Inline elements, inline elements जो कि विदाउट लाइन ब्रेक डिस्प्ले हो जाते हैं। ये लिंक एंकर का टैग लिया, उसके अंदर ही इमेज भी लगा दी, और पहले मैंने table का टैग बनाया हुआ है, table की रो में मैंने लिंक लगाया, उसमें इमेज लगा दी। सारे टैग्स मैं इकट्ठे एक लाइन में यूज़ कर सकती हूँ, ठीक है। इसे कहते हैं inline elements. HTML div element. HTML में div क्या होती है? Div एक ब्लॉक लेवल का एलिमेंट है। इसमें आप एज अ कंटेनर इसे यूज़ करते हैं कि इसके अंदर आप मुख्तलिफ एलिमेंट्स को, टैग्स को स्टोर करें। ये एक एज अ कंटेनर यूज़ करें। इसका कोई div का कोई स्पेशल मीनिंग नहीं है, ये बस एक टैग है कि आप एक कंटेनर आपने बना दिया, जैसे अब हेडर है, हेडर का कंटेनर आपने बना दिया, हेडर के जितने भी एलिमेंट्स आपके टैग्स थे आपने div के अंदर उन्हें लिख दिया, ठीक है। उसके बाद आपने हेडर्स पे जो भी स्टाइल वगैरह करनी है आप वो उस div के टैग को दे दो ताकि वो सारे हेडर पे ना वो स्टाइलिंग हो जाए। इसका कोई एट्रीब्यूट नहीं होता स्पेसिफिक, ना इसका कोई मीनिंग है, ये सिंपल स्टाइल और क्लास की तरह ही होता है। Because it is a block level element, browser will display line breaks before and after it. ये ब्लॉक लेवल है तो ये एक पूरी div की तरह शो होगा, जैसे ये है। देखिए, सोचो मैंने ये जो है ना HTML blocks मैंने ये div के अंदर लिखा हुआ है। पहले मैंने div tag लिखा, फिर मैंने ये हेडिंग दी, फिर मैंने div tag close कर दिया। अब ये सिर्फ एक पूरा एक लाइन में आएगा ये। अब इसके आगे ये जो स्पेस है ये सारी खाली है, यानी कि ये एक लाइन ब्रेक के साथ शो नहीं हो रहा, ये विदाउट लाइन ब्रेक्स आएंगे। ये स्टार्ट और एंड होते हैं एक न्यू लाइन के साथ। Div tag भी एक Block Element है, इसलिए वो भी एक न्यू लाइन के साथ ही स्टार्ट और एंड होगा। आगे आ गया span. HTML span element. Span क्या है? Span भी div की तरह ही है, मगर ये इनलाइन है, ठीक है। Div था Block Element, span है Inline element. इन दोनों में डिफरेंस क्या है कि div which is formatted with line breaks and the span does not have any.
Automatic formatting when use together with C S S. C S S क्या है? सी एस एस है कास्केडिंग स्टाइल शीट। स्टाइलिंग का एट्रीब्यूट जो होता है ना, अलग से अगर आप कोई स्टाइल शीट यूज़ करते हैं जब हाई लेवल पे आप वेबसाइट्स बनाते हैं, सी एस एस लैंग्वेज कहते हैं उससे। The span element can be use to style the parts of the text. देखें ये एच वन की हेडिंग लिखी है, इसके अंदर आपने ये स्पैन का टैग यूज़ कर लिया। ये इनलाइन एलिमेंट था स्पैन, इसलिए आप एच वन की हेडिंग के अंदर ये यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस तरह हेडिंग के अंदर डिव का टैग यूज़ करेंगे ना, जैसे आपने स्पैन किया, वो इम्प्लीमेंट नहीं होगा, उसकी वजह से आपका जो सारा टेक्स्ट है ना वो ख़राब हो जाएगा, आपका डिस्प्ले ठीक से नहीं आएगा, क्योंकि डिव जो है ना वो Block Elements है और स्पैन इनलाइन एलिमेंट है। लेक्चर नंबर 19 का स्टार्ट करते हैं HTML layout. Layout क्या होता है कि बेसिक स्ट्रक्चर आपका वेब पेज का, कि आपका वेब पेज किस तरह शो हो रहा है, ठीक है। लेआउट आप ना डिव की मदद से भी डिज़ाइन कर सकते हैं और table की मदद से भी, ठीक है। पहले हम HTML का लेआउट देखते हैं डिव की मदद से। यहाँ पे सारी कोडिंग लिखी हुई है और उसके बाद उसको उन्होंने स्टाइलिंग दी है। ये मैं आपको सबलाइम पे सिखाती हूँ। ये देखिए मैंने एक HTML डॉक्यूमेंट बनाया है, सिंपल हेडिंग है, फिर कुछ टेक्स्ट लिखा है, फिर हेडिंग, फिर कुछ पैराग्राफ्स, ठीक है। इसको ओपन किया मैंने गूगल पे, तो ये इस तरह से शो हो रहा है। ओके, ये मैंने सिंपल HTML का डॉक्यूमेंट बनाया है जैसे अभी तक हम करते आ रहे थे। अब मैं इसका लेआउट पर डिज़ाइन करूँगी। ये देखें, वो हेडिंग जो थी हमारी पहली, उसे मैंने कर दिया div tag के अंदर, डिव क्लोजिंग और स्टार्टिंग। उसके बाद इन्हें भी div tag में कर दिया, इस सबको पैराग्राफ्स को एक div tag में कर दिया, लास्ट लाइन को भी एक div tag में कर दिया। इनको आईडीज़ दे दी, हेडर, नेविगेशन, सेक्शन, फुटर। इसके अलावा कोई भी हेडिंग आप अपना आईडीज़ दे सकते हैं इन्हें। अब यहाँ तक तो काम बिल्कुल वैसा ही है, ठीक है। इसको आप डिस्प्ले करवाएंगे तो आपको ये सारी चीज़ ऐसे ही शो होगी जिस तरह ये सिंपल था div tag के अंदर लिखने के बावजूद। अब इसे हमने देनी है स्टाइलिंग। इसको स्टाइल करेंगे तो फिर आपको ये सारा चीज़ जो है ना, इसका बेसिक स्ट्रक्चर, इसका वेब लेआउट का स्ट्रक्चर बनेगा। अब हेडर देखें हमारा, हेडर के अंदर मैंने सिर्फ एक हेडिंग लिखी हुई है। इसके अंदर मैं और जितनी भी चीज़ें लिखना चाहूँ यहाँ पे अंदर ऐड करते जाएँ आप, एंटर करके यहाँ पे चीज़ें और आपने जो जो कुछ हेडर में ऐड करना है करते जाएँ, मगर वो है तो सिर्फ इस एक div tag के अंदर है ना। तो हेडर आपने स्टाइल में आना है, शार्प हेडर, हेडर को आपने पॉइंट किया, आपको उस, उसको क्या क्या स्टाइलिंग देनी है, बैकग्राउंड कलर उसका आपने क्या रखना है वो रखें, उसके टेक्स्ट का कलर क्या रखना है, टेक्स्ट को, टेक्स्ट को ना आपने अलाइन कहाँ पे करना है, उसको आपने पैडिंग कितनी देनी है, आपने इसे और भी कोई भी टैग्स देने हैं ना, तो आप यहाँ पे इसे दे सकते हैं स्टाइलिंग में। नेक्स्ट आ जाता है आईडी नेविगेशन। अब इस आईडी को मैं क्या क्या टैग्स दूँ, इसका टेक्स्ट का कलर हो क्या होगा, इसका बैकग्राउंड का कलर क्या होगा, इसकी लाइन की हाइट, ये वाला न्यू आया यहाँ पे, हाइट विड्थ फ्लॉट। पहले आपको मैं बताती हूँ फ्लॉट क्या है। फ्लॉट लेफ्ट का मतलब है फ्लॉटिंग करना, तो पता है ना कि फ्लॉट पहले ये सारा आपको यहाँ पे शो हो रहा है इधर, तो उसके बाद क्या होगा, ये फ्लॉट लेफ्ट करके यहाँ पे इसका एक सेक्शन बन जाएगा नेविगेशन का। और हाइट विड्थ हमने जो दी है ना, ये लाइन हाइट विड्थ, इतनी इसकी हाइट और विड्थ बन जाएगी, ठीक है। उसके बाद सेक्शन, सेक्शन के टैग में हमने इसे जो जो आपने इसे स्टाइल देना है वो दें, और फुटर को आपने जो स्टाइल देना है वो दें। उसके बाद जब आप इसे ओपन करेंगे गूगल के ऊपर, ये पहले आपका पेज ये था, div tag में इसे किया आपने, तो उसके बाद इस पर स्टाइल किया तो आपका पेज का लेआउट ये बन गया। ये आपको अब एक web layout, structured web layout show हो रहा है HTML का। Div tag का मकसद ये होता है आपकी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करना, उन्हें कंटेनर में रख के आप उन्हें कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। ये देखें यहाँ पे मैंने फ्लॉट लेफ़्ट किया था, ये इधर फ्लॉट लेफ़्ट हो गया। ये Block Elements हैं हमारे, div tag क्या है, Block Element, इसलिए देखें इसने ये पूरा आपका स्क्रीन का सारा एरिया जो है ना हॉरिजॉन्टल में उतना एरिया ले लिया है, क्योंकि ये Block Element था, ये आगे नहीं आने देगा टेक्स्ट को, अपने पूरा एरिया इसी का जाएगा। नेक्स्ट आता है HTML layout using tables। इसी तरह आप table को यूज़ करते हुए HTML का पूरा लेआउट सेट कर सकते हैं। उसमें भी आपने क्या करना है, हर रो को, हर कॉलम को ना आपने हेड के अंदर स्टाइल का एट्रीब्यूट यूज़ करके ना वहाँ पे उसे स्टाइलिंग दे देनी है। Lecture number 20, HTML iframe. HTML iframe tag specifies an inline frame. ये एक इनलाइन फ्रेम है। इसमें क्या होता है कि आपने किसी और सोर्स से ना या किसी और लिंक से, वेबसाइट से, कहीं से भी कोई और डॉक्यूमेंट आपने अपने पेज पे, अपने डॉक्यूमेंट में शो करवाना है ना, तो उसके लिए आप ये आई फ्रेम का टैग यूज़ करते हैं, ठीक है। An iframe is used to embedded another document within the current HTML document, ठीक है। आई फ्रेम सिंटैक्स इसका ये है, सोर्स में आपने इसका यूआरएल दे देना है कि आपने कहाँ से कोई डॉक्यूमेंट ला रहे हैं, वो लिंक दे देना है, ठीक है। तो इसकी आप हाइट और विड्थ भी सेट कर सकते हैं, जिस तरह आप इमेज का देते हैं लिंक और उसकी हाइट विड्थ सेट करते हैं। इसका एक आपको अपना बॉर्डर शो होगा जो आपने चीज़ डिस्प्ले करवाई है, तो आप उसको स्टाइल एट्रीब्यूट की मदद से बॉर्डर नन भी कर सकते हैं। और target attribute for a link, ये आप इसको एज अ लिंक भी यूज़ कर सकते हैं। आई फ्रेम का टैग लिखा, उसके अंदर मैंने ये नेम दे दिया। जिस तरह हम आईडी यूज़ करते हैं ना, डिव के टैग में हम कोई आईडी दे देते हैं, उसके बाद उसको उस आईडी की मदद से हम स्टाइलिंग करते हैं। इसी तरह यहाँ पे नेम लिख दिया या फिर आईडी लिख लें, आप ये लिंक दें, उस लिंक में आप वो टारगेट यूज़ कर लें, ये नेम कि इस लिंक पे क्लिक करें तो ये इस आई फ्रेम पे जाके ओपन हो जाए। ठीक है, आज का हमारा लेक्चर इतना ही था। होप सो आपको समझ आ गई होगी HTML के लेआउट की, ब्लॉक लाइन और इनलाइन एलिमेंट्स की और आई फ्रेम की। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें ताकि आपको नेक्स्ट लेक्चर नंबर 21 की वीडियो भी मिल जाए।